में देखते हैं यहाँ पे क्या पूछा गया है। On dividing rupees two hundred between A and B, हमें क्या करना है, दो सौ रुपये के ए और बी में बांटना है। हमें नहीं पता कि ए के पास कितना पहुंचेगा और बी के पास कितना पहुंचेगा। तो यहाँ पे बोला है such that twice of A share is less than three times B share by two hundred. तो हमें बताना है यहाँ पे बी शेयर कितने का है। तो यहाँ करते हैं सॉल्यूशन, हमें अच्छे से समझ में आएगा। तो पहली बात यहाँ पे क्या है, दो सौ रुपये ए और बी में बांटे गए हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेट करेंगे, लेट करेंगे कि बी के पास कितने शेयर है हमें नहीं पता। तो हम क्या करेंगे, बी शेयर को हम यहाँ पे क्या मान लेंगे, बी शेयर को हम मान लेंगे यहाँ पे एक्स मान लिया हमने, ठीक है। और यहाँ पे ए के पास जो शेयर आएगा वो कितना आएगा, वो हमारा आएगा टू हंड्रेड माइनस एक्स आएगा, टू हंड्रेड माइनस एक्स आएगा। ऐसा क्यों हो रहा है मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे एक्स माइनस टू हंड्रेड क्यों नहीं आया, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे इन दोनों को प्लस करता हूँ तो x plus two hundred minus x करता हूँ तो ये एक्स से एक्स कट गया, हमारे पास क्या बचा टू हंड्रेड। तो इसका मतलब ए प्लस और बी को हम प्लस करें तो यहाँ पे हमारा टू हंड्रेड बच रहा है। तो मतलब ये वाली फॉर्म जो है हमारी क्या है, करेक्ट है। तो ये वाली फॉर्म लेके चलेंगे। फिर आगे जो क्वेश्चन बोला गया है हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अनुसार चलते हैं। इसने बोला है ट्वाइस ऑफ ए शेयर, तो ट्वाइस ऑफ ए शेयर मतलब ये हो गया। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, ट्वाइस ऑफ ए शेयर लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वाइस ऑफ ए शेयर, यहाँ पे क्या बोला is less than three times B share, तो यहाँ पे माइनस करेंगे और यहाँ पे क्या बोला है थ्री टाइम्स बी शेयर, तो थ्री इंटू बी शेयर कर देंगे। तो यहाँ पे हो गया हमारा थ्री टाइम्स बी शेयर और बाई टू हंड्रेड, तो माइनस का टू हंड्रेड आ गया, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का टू हंड्रेड। यहाँ पे ब्रैकेट बना देता हूँ। अब इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे ट्वाइस ऑफ ए शेयर मतलब ए शेयर हमारा क्या था टू हंड्रेड माइनस एक्स था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू और ब्रैकेट में हमारा टू हंड्रेड माइनस एक्स हो गया और यहाँ पे आएगा माइनस। अब यहाँ पे three into B share, B share हमारे यहाँ पे क्या है एक्स है और यहाँ माइनस का टू हंड्रेड। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे, तो इसकी क्या हो जाएगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगी। टू की पहले टू हंड्रेड से होगी फिर माइनस एक्स से होगी, तो यहाँ पे टू की टू हंड्रेड से होगी तो यहाँ पे क्या आएगा फोर हंड्रेड आ गया और यहाँ पे माइनस टू एक्स आ गया और यहाँ पे माइनस का ब्रैकेट में है अभी three x minus two hundred, ठीक है। अब मैं यहाँ पे ब्रैकेट ओपन करूँगा तो यहाँ पे इसके माइनस के जो साइन है वो क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो यहाँ पे माइनस का यहाँ पे प्लस था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस का थ्री एक्स और ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस का टू हंड्रेड इक्वल टू यहाँ पे कुछ नहीं था तो जीरो लेते हैं। इसको हम आगे और सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा माइनस का फाइव एक्स और प्लस का सिक्स हंड्रेड आ गया, ठीक है।
अब ये माइनस का फाइव एक्स क्या होगा, ये जो है दूसरी जगह पहुंच जाएगा, तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इक्वल टू जीरो था, तो ये जो है फाइव एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ जीरो के पास पहुँच जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस का फाइव एक्स आ जाएगा और ये इक्वल टू पॉजिटिव था सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान से बता देता हूँ, आप वहाँ पे समझ नहीं पाए होंगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या था, माइनस का फाइव एक्स था, प्लस का सिक्स हंड्रेड था, इक्वल टू जीरो था, तो ये माइनस का फाइव एक्स इधर की साइड आ गया, तो इसलिए पॉजिटिव का हो गया, और सिक्स हंड्रेड अपनी जगह पर ही है तो इसलिए सिक्स हंड्रेड है वो, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे ट्रांसपोज किया है, तो यहाँ पे six hundred equal to five x आता, बट मैंने इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके यहाँ पे ऐसी फॉर्म में कर दिया है। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स हंड्रेड और ये फाइव इसके नीचे पहुँच जाएगा तो डिवाइड हो जाएगा फाइव, और यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, वन ट्वेंटी। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या है वन ट्वेंटी, हमें बी शेयर का ही बताना था, बी शेयर को हमने क्या माना था, एक्स माना था, और एक्स हमारा यहाँ पे क्या निकल के आ गया, वन ट्वेंटी निकल के आ गया, जो कि हमारा आंसर है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन।